Let's solve exercise 19.1 question number 1 part 1। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको x to the power n का फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसका इंटीग्रल क्या होता है। और बहुत ही सिंपल है, x to the power n dx का इंटीग्रल होता है x to the power n plus one upon n plus one plus a constant term. तो अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x to the power 4 plus 1 upon 4 plus 1 plus a constant term, जिसकी वैल्यू है x to the power 5 upon 5 plus c। सिर्फ n को इक्वल टू 4 रख दिया है फॉर्मूले में और सिंपली आंसर आ गया। ठीक है, तो ये आंसर आ गया हमारे पास। ठीक है, let's solve the second part of the same question. Okay okay, तो इसमें हमें n की जगह पे क्या रखना पड़ेगा, फाइव बाय फोर। मैं एक बार और फॉर्मूला लिख देता हूँ, if you are like first time solving integration, तो it will be x to the power n plus one upon n plus one plus a constant term. अब आप इसको बस n को फाइव बाय फोर रख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, n कोई भी रियल नंबर यहाँ पे हो सकता है। Uh, x to the power minus one के लिए सेटिस्फाइड नहीं होगा, माइनस वन को हटा दीजिए, except that it works. Okay, अगर यहाँ x to the power zero होता तो क्या होता, वन होता, वन का इंटीग्रल क्या होता, x हो जाता। कर दूंगा मैं एक्स्ट्रा। ठीक है, तो ये हो जाएगा, याद रखिएगा माइनस वन के लिए ये फॉर्मूला वर्क नहीं करता है। तो अब हमारा काम होगा यहाँ पे x to the power five by four plus one upon five by four plus one plus एक कांस्टेंट टर्म। तो ये सिंपली हो जाएगा x to the power nine by four upon nine by four plus constant term. आपको पता है कि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाता है, तो ये सिंपली लिखा जा सकता है four by nine x to the power nine by four plus एक कांस्टेंट टर्म, और ये कहलाएगा हमारा answer. Okay, let's now solve the next part of the same question. Okay, तो इसमें हमें क्या करना है, x को पहले न्यूमरेटर में लाना पड़ेगा। तो आपको याद होगा आपने एक्सपोनेंट चैप्टर पढ़ा है ग्रेड सेवन एट में कि पावर जब रेसिप्रोकल होती है तो वो निगेटिव पावर में कन्वर्ट हो सकती है। यानी मैं क्या कह रहा हूँ, या मैं ये कह रहा हूँ कि a to the power minus m actually होता है one upon a to the power m। तो अगर यहाँ पे m की वैल्यू क्या है, फाइव है, तो मैं इसे कैसे लिख सकता हूँ, मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ, ये हो जाएगा x to the power minus five का इंटीग्रल। अब आपको x to the power n वाला फॉर्मूला लगाना है, जो कि कहता है कि जो कि कहता है कि इसका integral x to the power n plus one upon n plus one होता है। एक कांस्टेंट टर्म अगर मैं मिस कर दूं तो इसे इग्नोर करिएगा, ये टीचिंग में हो जाता है, बड़ा कॉमन सा बिहेवियर है टीचर्स का। तो इसमें माइनस फाइव की जगह, n की जगह माइनस फाइव है, तो ये आ जाएगा x to the power minus five plus one upon minus five plus one plus a constant term. इससे इजी क्या होगा, तो x to the power minus four upon minus four plus c। आप चाहें तो माइनस वन बाई फोर करके लिख सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, मैं भी लिख देता हूँ वैसे, but it's not something which is, और माइनस फोर को भी नीचे one upon x to the power four लिख सकते हैं। Again those are like very subjective approaches, it works fine. Okay, let's solve the next part. This is the answer. Okay, ओके, तो इसमें अगर हम देखेंगे तो हम पाएंगे कि पावर अगेन डिनोमिनेटर में है, तो I am using the same formula, not writing, I hope you have understood it. तो इसमें मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, याद रखिएगा डिनोमिनेटर की पावर जब न्यूमरेटर में आती है तो सिर्फ एक निगेटिव साइन होता है, पावर को रेसिप्रोकल मत करिएगा। इसका मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये होगा माइनस थ्री बाई टू का इंटीग्रल। यही गलती हम करते हैं और ये हमें ये इसे इग्नोर करना है। ये आपका अगर सेवन्थ एट का एक्सपोनेंट स्ट्रॉन्ग है तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी इतना दिमाग लगाने की। तो ये हो जाएगा x to the power minus three by two plus one. Same formula है, आपको याद हो गया होगा, अब मैं इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं समझता। यहाँ पर थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो x to the power minus one by two upon minus one by two plus एक कॉन्स्टेंट टर्म। इसको हम फाइनली लिख सकते हैं one upon x to the power one by two. Reciprocal formula use कर रहा हूँ, ये मैं एक बार लिख देता हूँ। मैं बेसिकली क्या कह रहा हूँ कि अभी ये a to the power minus m है, तो यानी मैं से जब ऐसे लिखूंगा x to the power minus one by two को, तो मैं क्या लिखूंगा, वन अपॉन एक्स, ए का ए ही रहता है, पावर जो है वो डिनोमिनेटर में आके पॉजिटिव हो जाती है। और आपको पता है जब x to the power one by two होता है तो वो क्या होता है, one upon root x, square root x होता है, यही तो होता है। तो आपका यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक है कि ये आ जाएगा one upon square root of x. ये माइनस वन बाई टू था डिनोमिनेटर में, तो ये टू पहुंच जाएगा न्यूमरेटर में, तो यानी कि ये मल्टीप्लाई होगा माइनस टू, तो इसका मतलब सिंपल सिंपल हम लिख सकते हैं minus two by root x. Easy है, ये हमारा आंसर है। Okay, so this is our answer. Okay, let's solve the next part of the same question. इसमें हमें क्या करना है, same process, we need to write three to the power x का इंटीग्रल। इस बार फॉर्मूला चेंज है तो मैं लिख देता हूं, जब आप a to the power x d x का इंटीग्रल करते हैं तो वो होता है a to the power x upon log a. Base e होता है उस, वो नेचुरल लॉग, लॉग ई पे बेस पे होता है, ठीक है, टेन वाला बेस नहीं लेते हम, ठीक है, ये डिफॉल्ट है सेट, अनलेस स्पेसिफाइड आप हमेशा मैथमेटिक्स यहाँ पे ई बेस ही लेते हो। अच्छा, इसका मैं एक जनरल फॉर्मूला भी लिख देता हूँ because this formula works out for this question directly, पर एक जनरल फॉर्मूला भी पता होना चाहिए, और वो कहता है कि a to the power b x plus c का इंटीग्रल क्या होता है। तो बहुत ही सिंपल है, वो होता है आपको बस कुछ भी, ये आपको बेसिक याद रखना है कि जब भी x में एक लीनियर मल्टीप्लिकेशन हो रहा हो, कांस्टेंट टर्म है, b जो है वो लीनियर है, x लीनियर पावर है, ये bx प्लस सी एक लीनियर एक्सप्रेशन है, ठीक है, लीनियर एक्सप्रेशन होना चाहिए, x स्क्वायर के लिए काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यानी कि ये b की वैल्यू जो होती है वो डिवाइड में आता है वन अपॉन बी और log, sorry I am sorry, a to the power वो तो सेम रहेगा, और डिनोमिनेटर में एक लॉग क्या आएगा, लॉग ए आएगा, लॉग बी नहीं आता, प्लीज इसको याद रखिएगा, लॉग ए आता है, ए जिस पे है, जिसका नंबर पे एक्सपोनेंट चढ़ा था, एक्सपोनेंट यहाँ पे क्या है एक्स, बेस क्या है ए, ठीक है। तो अब हमें क्या याद रखना है कि ए जो है यहाँ पे लॉगरिथमिक में आ जाता है, नेचुरल लॉग है ऑफकोर्स, मैं ई लिखूं ना लिखूं आप प्लीज इसको डिफॉल्ट मान लीजिए कि ई है अनलेस स्पेसिफाइड, और ये वन अपॉन बी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि ये वाला फर्स्ट वाला स्टेज बहुत ईजी लग जा रहा है तो हम ये सेकंड वाले को इग्नोर कर रहे हैं, but still you should remember एक क्वेश्चन को ही हो सकता है। तो हमारे यहाँ सीधा फॉर्मूला क्या है, three to the power x upon log three base to e plus एक कांस्टेंट टर्म। ऑब्वियसली मैंने पहले भी कहा था कि मैं कांस्टेंट टर्म मिस कर सकता हूं because this is not I am focusing on. हमेशा indefinite integration में एक कांस्टेंट टर्म आता ही है। Okay, let's solve the next one, unless वो डेफिनेट हो, तभी मैंने कहा इंडेफिनिट। चलिए सिक्स पार्ट करते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है अगेन। यहाँ पे थोड़ा सा पावर के साथ, ये पुराने वाले फॉर्मूले पे लगेगा, थोड़ा पावर को मॉडिफाई करना है तो मैं ये कर देता हूँ। लेट सपोज मुझे करना है तो ये होगा, याद रखिएगा ये है एक्स स्क्वायर का क्यूब रूट। तो पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। ये क्या हो जाता, एक्स टू, जब भी क्यूब रूट है, जैसे ये क्यूब रूट है तो पावर वन बाय थ्री हो जाएगी, तो वन बाय थ्री हो जाएगी। पर क्योंकि ये डिनोमिनेटर में था, ये सब आप करेक्टली समझ रहे हैं, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में था तो जब ये न्यूमरेटर में जाएगा तो ये होगी minus two by three, minus three by two मत करिएगा, ये बहुत ही छोटे छोटी गलतियां हमें नहीं करनी है, ठीक है। पावर सिर्फ निगेटिव होती है, रेसिप्रोकल नहीं होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको सेम फॉर्मूला यूज करना है, x to the power n का integral x to the power n plus one upon n plus one, एक कांस्टेंट टर्म। सिंपल सा लॉजिक, आपको बेसिक maths आती होगी, बहुत सिंपल सा फ्रैक्शनल एडिशन है ये। तो ये हो जाएगा x to the power minus one, three minus two plus one by three, sorry मुझसे गलती हो रही थी, one by three plus c. तो ये हो जाएगा, ये आपका थ्री न्यूमरेटर में पहुंच जाएगा और x to the power one by three को आप क्यूब रूट ऑफ एक्स लिख सकते हो प्लस एक कांस्टेंट टर्म। ये हमारे लिए बन जाएगा, क्या बन जाएगा ये हमारा आंसर। ओके, आई होप ये सॉर्टेड है। याद रखिएगा three plus minus two one होता है, जो मैं मिस कर गया था। Okay, let's take up the next part. अच्छा, इसमें देखिए ये लॉगरिथमिक की एक प्रॉपर्टी है, तो पहले मैं आपको ये लॉग की प्रॉपर्टी समझाता हूँ, देन हम ये क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। लॉग की एक प्रॉपर्टी है और वो ये कहती है कि क्या करना है हमें, लॉग दो तीन प्रॉपर्टी में लिख देता हूँ। A to the power m होता है m लॉग ए, क्या होता है, log a to the power m होता है m लॉग ए। अच्छा, यहाँ पे जो प्रॉपर्टी यूज हो रही है इट्स डिफरेंट। पहले हमें ये थ्री लिखा है, ये थ्री लिखा है, ये दोनों बेस सेम है। तो अब हम इसे ऐसे लिख के मैं आपको एक फॉर्मूला दिखा रहा हूँ, प्लीज उसको ध्यान से देखिएगा। अगर मैंने ये लिखा है ए लॉग, नहीं पावर में है sorry, a log x to the base a, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, लेट सपोज इसको मैं y लिख सकता हूँ, लेट सपोज इसको मैं y लिख सकता हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों साइड का लॉग ले रहा हूँ, तो क्या होगा, लॉग, क्या लूंगा मैं, लॉग ले रहा हूँ दोनों साइड का। ये मैं ग्रीन कलर से लिख रहा हूँ just to make you aware of the fact. A to the power log x to the base a equals to, अब मैं राइट साइड में भी लॉग लूंगा, लॉगरिथमिक फंक्शन मुझे दोनों साइड लेना पड़ेगा, ठीक है, फंक्शन एक साइड नहीं लेते आप, तो ऑब्वियसली L H S R H S के बराबर होगी इसलिए। और इसमें आप क्या करेंगे, इसको पूरे को आप ऐसे देखिए प्लीज कि ये जो पूरा टर्म लिखा है, सॉरी, ये जो पूरा टर्म लिखा है, कंसीडर दिस एज एम। कैसे कंसीडर करिए इसको, एम कंसीडर करिए। तो what is log a to the power m, it is m log a. So log a, this whole is my power m, so I will bring it down. तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा m, यानी m क्या है मेरे लिए, log x to the base a। याद रखिएगा ये पूरा m की तरह ये लॉग के नीचे आ रहा है। और ये बात एक बड़ी ध्यान दीजिएगा, ये ग्रीन लॉग आएगा अब, और इसके बाद है a इक्वल टू, अब राइट साइड में तो मैं कोई चेंजेस कर नहीं रहा हूं अभी, लॉग y। अच्छा ओके, अब अगला पार्ट देखते हैं। ये मैं log x to the base a यहीं रखता हूं, इसको मैं चेंज नहीं कर रहा, log x to the base a मैं यहीं रखता हूं। तो अब होगा क्या कि ये जो लॉग y है, ये जो लॉग y है, इसको मैं लिख रहा हूं लॉग और y येलो में था, ओके, अपॉन फिर एक लॉग a को मैं डिनोमिनेटर में भेज रहा हूं, ठीक है, तो लॉग a डिनोमिनेटर में आ रहा है, लॉग a डिनोमिनेटर में आ रहा है, ओके। एक छोटी सी गलती थी मुझसे हो गई, उसको मैं सही कर देता हूँ, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसलिए, ओके। अब आप ध्यान से देखिए, <coughs> अब आप ध्यान से देखिए लॉग अपॉन लॉग, तो एक और फॉर्मूला होता है, वो होता है, एक और फॉर्मूला होता है लॉग, अगर आप कुछ भी लिखते हो, लॉग मान लेते हैं x अपॉन लॉग m, तो ये होता है log x to the base m। तो बेस अगर इनका यहाँ पे दोनों का e था, ये सेम होना चाहिए, तो डिनोमिनेटर वाला लॉग का जो नंबर होता है वो बेस बन जाता है न्यूमरेटर वाले लॉग के नंबर के, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मैं y to the base a लिख सकता हूं। क्या लिख सकता हूं अब, y to the base a लिख सकता हूं, तो log y to the base a लिख सकता हूं, ओके। अब आप यहां पे क्या कर सकते हो, बहुत सिंपल है, आपको बस यहाँ पे y और x को इक्वेट करना है, क्योंकि लॉगरिथमिक में दोनों बेस सेम है तभी इक्वल होता है। तो x और y क्या हो गए, इक्वल हो गए। क्योंकि x और y इक्वल हो गए हैं, इसका मतलब ये पूरी वैल्यू y थी, पर y थी पर ये तो x हो गई, यानी ये जो पूरी वैल्यू आई, ये जो पूरी वैल्यू आई है, ये तो पूरी x हो गई। इसका मतलब ये पूरा टर्म x हो गया। पर ध्यान दीजिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कि यहां पर 1 लिखा हुआ है। तो अब हमें क्या करना होगा इसमें अरेंज करने के लिए, लेट सपोज करते हैं अरेंज। तो फर्स्ट स्टेप जो आप करेंगे वो होगा इंटीग्रल 3 टू द पावर, इस 2 को इसकी पावर बना सकते हैं किस रूल से, कि log a to the power m, m log a होता है, तो यानी कि m को मैं पावर में बना ले जा सकता हूं, तो मैं 2 को पावर बना सकता हूं। तो I will write log x square to the base 3।
अब हमने क्या सीखा है, हमने ये सीखा कि अगर ये वाला टर्म और ये वाला टर्म सेम हो तो यही नंबर आंसर बन जाता है। ध्यान दीजिए, अगर ये a था और यहाँ पे a था तो x ही आंसर आ गया, y की वैल्यू क्या आ गई थी, x ही आ गई थी, यानी अगर ये दोनों सेम हो तो x ही आंसर होता है। जो भी यहाँ लिखा होगा, x की पावर फोर हो तो x की पावर फोर होगा, यहाँ x की जगह टू एक्स है तो टू एक्स होगा, इररिस्पेक्टिव यहाँ पे कैसा टर्म है, लीनियर नॉन लीनियर कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे सिंपली थ्री और थ्री हटा दूंगा और लिखूंगा एक्स स्क्वायर। या देखिएगा डी एक्स भी है और इंटीग्रेट हो रहा है। अब ये वापस से x to the power n plus one वाला फॉर्मूला लगेगा तो हो जाएगा x to the power. अब डायरेक्ट लिखेंगे, अब आप एडवांस में जा रहे हैं, एडवांस मतलब इसमें क्या एडवांस मतलब आप अब सीख चुके हैं, सेवेंथ पार्ट में हैं, तो इस ईजिली ये आंसर आ गया। ओके, आपको मुझे लगता है समझ में आया होगा। इसमें लॉगरिथमिक आना जरूरी था, उसको मैंने साइड में सॉल्व किया है। Okay, let's solve the last part of this question one. Okay, ये कह रहा है log x to the base x. Again this is a very simple thing, we just now studied. एक चीज हमने सीखी कि log x to the base suppose, uh, m upon log a to the base m, इसको हम लिखते हैं log x to the base a। ये प्रॉपर्टी होती है, यानी कि मैं किसी भी x बेस a को इस तरह से तोड़ता हूं, यानी मैं इस log x to the power x को तोड़ सकता था, पता है कैसे, सेम प्रॉपर्टी से log x upon log x। Base irrespective है, this base is irrespective, आप कोई भी नया बेस जनरेट कर लीजिए, रैंडम बेस, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। dx, ऐसे क्वेश्चन मार्क मत बनाइएगा, मैं इसको नेचुरल लॉग पे ले आता हूँ, ठीक है। अब आप देखिए क्या हुआ, क्योंकि मैंने ये इसका रिवर्स यूज किया है, जस्ट रिवर्स यूज किया है कि अगर ये a था तो नीचे a आएगा, m और m सेम बेस होंगे, जो मैंने नेचुरल लॉग का e ले लिया, तो यानी log x upon log x क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब वन का इंटीग्रल आ रहा है तो इसको मैं आपको समझा देता हूं, कई बार इसे डायरेक्टली x लिख देते हैं। याद है आपको कि मैंने बोला था शुरुआत वाले क्वेश्चन में कि x to the power zero one होता है। अगर x to the power zero one होता है तो ये वापस से x to the power m का इंटीग्रल बन गया, x to the power m या x to the power n जो कहिए, x to the power n plus one upon n plus one plus a constant term जो आएगा फाइनली हमारे पास, जीरो प्लस वन क्या होता है वन, अपॉन वन कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस ए कांस्टेंट टर्म, तो ये हमारा हो जाएगा answer. So this marks the completion of question number one of exercise 19.1. So let's solve the question number two now. इसमें दो पार्ट हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, और दोनों पार्ट में ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले यूज हो रहे हैं। ये फॉर्मूले बहुत ही स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं और आपको आने चाहिए। तो एक बार मैं ये फॉर्मूला जो इसमें यूज हो रहा है उसके बारे में बता देता हूँ। अगर लिखा है one plus cos two x, तो ये होता है टू cos square x. Okay, 1 plus cos 2 theta is 2 cos square theta. हमें इसी फॉर्मूले को यूज करना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम इसे यूज करेंगे तो हमारा टर्म बनेगा इंटीग्रल रूट ओवर, ये हो जाएगा 2 cos square x divide by 2 और dx। अब याद रखिएगा ये 2 दोनों के पास एक टर्म है 2, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। Cos square x का स्क्वायर रूट cos x हम लिखेंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा इंटीग्रल cos x dx। और cos x का स्टैंडर्ड इंटीग्रल फॉर्मूला है, एकदम स्टैंडर्ड है, sin x और प्लस c, ठीक है। याद रखिएगा माइनस साइन एक्स नहीं होता है, क्योंकि d by d x sin x cos x होता है, तो जस्ट फ्लिप करिए तो cos x का इंटीग्रल sin x होता है, ठीक है। D by d x sin x cos x होता है, है ना। तो आप फ्लिप कर रहे हो तो निगेटिव कैसे आ जाएगा, है ना। तो ये आपको याद रखना है, ओके। ये मिस हो जाता है लेकिन आप याद रखिए। Okay, let's solve the second part of the same question. इसमें 1 माइनस कॉस टू एक्स लिखा हुआ है, तो इसका भी फॉर्मूला हमें याद रख लेना चाहिए क्योंकि बहुत ही जरूरत पड़ती है इस फॉर्मूले की। तो इसका फॉर्मूला है 1 minus cos, sorry, cos two x is 2 sine square x. 1 plus cos 2x is 2 cos square x, 1 minus cos 2x is 2 sin square x. तो 2 sin square x हमें यहाँ पे रिप्लेस करना है, बहुत सिंपल है, कौन सी बड़ी बात है। तो यहाँ पे इंटीग्रल का साइन मिस हो गया है, I am sorry for that part, integral होगा। तो सबसे पहले आप लिखेंगे, ये आ जाएगा integral 2 sin square x divide by 2 का स्क्वायर रूट है dx के साथ। अच्छा, फिर से सेम प्रोसेस, 2 और 2 कैंसिल हो जाएंगे और जो बचेगा वो है साइन स्क्वायर एक्स का रूट जो कि साइन एक्स होगा, और इसे हम इंटीग्रेट करेंगे। जब इसे इंटीग्रेट करेंगे यब याद रखिएगा माइनस कॉस एक्स आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि जब आपको कॉस एक्स का डिफरेंशियल करते हैं तो माइनस साइन एक्स होता है। या मैं लिख के दिखा देता हूँ एक बार, इसे ना याद रहेगा आपको, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, एक सेकेंड। हमें पता है कि d by d x of cos x, है ना, कॉस एक्स का डिफरेंशियल करते हैं तो माइनस साइन एक्स आता है। इसका मतलब जब हम इसको फ्लिप करके इंटीग्रेट करेंगे दोनों साइड को, obviously with respect to d x integrate करेंगे, तो जब आप इंटीग्रल लगाएंगे कॉस एक्स का तो वो हो जाएगा integral minus sine x d x. यहाँ पे डी बाई डी एक्स नहीं है तो इंटीग्रल डी का हो रहा है बेसिकली। तो यहाँ पे वैल्यू जो बन जाएगी वो बन जाएगी माइनस, तो integral d by cos x का हो जाएगा कॉस एक्स, ठीक है, सिंपल सा है। यहाँ बाय डी एक्स मत लिखिएगा, वैसे आप d x by d x लिख सकते हैं, दोनों साइड कैंसिल हो रहा है, सेम फंडा है, कुछ अलग नहीं हो रहा, डी थीटा का थीटा ही होता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कॉस एक्स है और ये माइनस है, तो ये हम जब साइन एक्स लिखेंगे तो यहाँ का माइनस को मैं फ्लिप कर सकता हूँ, that's why you get minus. Okay, I hope you have understood this part. Okay, Let's solve question number three now. आपको पता है क्वेश्चन नंबर वन में एक पार्ट में मैंने बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लेन किया था एक फॉर्मूले को, और वो फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ और मैं यूज़ करूँगा। दैट इज, अगर यहाँ पे लिखा हो a log a x, तो x to the base a और यहाँ पे a की पावर में एक लॉगरिथमिक फंक्शन हो तो ये फाइनल आंसर x होता है। इररिस्पेक्टिव ये क्या है, हमें यहाँ पे जो भी लिखा होगा वो टर्म मिलता है, याद है? नहीं तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले याद है आपको मैंने एक और चीज़ बताई थी, remember that there should be one है। तो दूसरा फॉर्मूला था m log a वाला, कौन सा फॉर्मूला था कि कोई भी फॉर्मूला लिखा हो a to the power m, जैसे log a में लिखा हो तो वो m log a होता है, ठीक है। तो अभी क्या होगा, हमें क्या करना पड़ेगा, सेम प्रोसेस में पहले ये सिक्स को हटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा e to the power log x to the base e, यहाँ पे पावर सिक्स हो जाएगा, ये सिक्स एक्स पे पहुंच जाएगा, माइनस, ध्यान दीजिएगा कुछ भी आप इसमें मिस न करें पावर के लिए, पावर फाइव होल अपॉन ये क्या होगा e to the power log x base e power four minus e to the power log x base e power three. बहुत सिंपल है अब, अरे बहुत सिंपल है, ये ई और ई है, सेम मैच कर गए, x to the power six, जो लिखा हो उसे कॉपी पेस्ट कर दो, जो लिखा हो उसे कॉपी पेस्ट कर दो, बस ज़्यादा दिमाग मत चलाइए यहाँ पे, बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है, बहुत सिंपली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखिए, अब थोड़ा सा फाइट है, इसको बड़ा सिंपल से तरीके से कर सकते हो अगर आप common factorization grade seven eight, again आप इसमें से फैक्टर्स कॉमन निकाल सकते हो। तो हाईएस्ट पावर नीचे थ्री है और ऊपर फाइव है, तो let's try to do that first. तो ये हो जाएगा x to the power five, x to the power sorry one बचेगा बस, minus one upon x to the power three, नीचे बचेगा x माइनस वन। अब x minus one is cancelable. अच्छा एक चीज मैं मिस कर गया हूँ, that's because I was focusing more on simplification. Okay okay, now you try to understand this part. Okay, ये पावर फाइव और पावर थ्री कट जाएंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ओके, और यहाँ पे x माइनस वन वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। तो I am just trying to reduce it for you, this will be cancelled, this will become five minus three, x to the power m upon x to the power n, m minus n, simple सा लॉजिक है, dx का integral. Now this will be what, अब तो बहुत ईजी होगा, क्वेश्चन वन में इसको खूब किया हमने, प्लस एक कांस्टेंट टर्म। ओके, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता था। Okay, so let's solve this question. Question number four कह रहा है one upon a to the power x b to the power x. अगर आपको याद हो, ये सेम मैंने क्वेश्चन नंबर वन में बोला है फॉर्मूला कि कभी भी integral a to the power b x plus c type का हो तो one upon b a to the power b x plus c common upon log a होता है, ये आ जाता है टर्म बाहर, यही डिनोमिनेटर में हो जाता है। यहाँ पे क्योंकि दो टर्म है कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको हम पहले सबसे पहले क्या करेंगे, कंबाइन कर लेंगे। कौन सा फॉर्मूला है, a to the power m b to the power m is actually nothing but a b to the power m, और इसको अगर हम यूज करेंगे तो यहां से क्या बन जाएगा ये term, integral one upon a b to the power x और डी एक्स।
अब हमें क्या करना पड़ेगा कि a b to the power x है, इसे हमें डिनोमिनेटर में से न्यूमरेटर में लाना है तो पावर नेगेटिव हो जाती है, टर्म सेम रहते हैं, याद आए सबको? क्वेश्चन नंबर वन जरूर देखिए अगर आप ये मिस कर रहे हैं, वहां बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है, है ना। अब a to the power x type का फंक्शन है, a है, ये कुछ मान लेते हैं, लेट सपोज ये कोई कांस्टेंट टर्म है, पावर कुछ लिखी है, b की जगह यहां देखिए इससे मैच करिए, इसकी जगह माइनस वन है, बस फॉर्मूला अप्लाई करना आना चाहिए। तो one upon minus one, I am just trying to let you know, मैं ये लिखता नहीं कभी वैसे नॉर्मली क्लास में यानी कि पेपर में, पर I am just trying to explain it to you. Okay, one upon minus one, whatever is written write the same, whatever is written write the same upon log of, remember किसका लॉग लेते हो आप, लॉग लेते हो उस टर्म का जिसका पावर बना था, जो बेस था, बेस का लॉग लेते हो। तो लॉग यहाँ पे क्या है, ए बी, तो लॉग हो जाएगा ए बी। सिंप्लीफाई कर लो, ये हो जाएगा माइनस, अब आप फिर वापस इसे नीचे ला सकते हो, one upon a b to the power x log a b plus एक कांस्टेंट टर्म, तो ये हमारा कहलाएगा। Okay, let's solve this question, question number five part one. इसमें आपको याद है मैंने पार्ट वन में सब कुछ पार्ट वन में बहुत ज़्यादा डिटेल था, वहां पे एक फॉर्मूला था क्वेश्चन नंबर वन में जिसको मैंने बोला था कि बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, that was one plus cos two theta is two cos square theta और one minus cos two theta is two sine square theta. तो क्या हम यहाँ रिप्लेसमेंट नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ देखिए cos two x, two sine square x और नीचे भी साइन स्क्वायर एक्स। तो क्या मैं टू साइन स्क्वायर एक्स की जगह one minus cos two x लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ। या मैं cos टू एक्स की जगह one minus two sine square x लिख सकता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम है। तो let's try to just replace it. तो मैं cos टू एक्स को वैसे ही लिख देता हूँ and I replace two sine square x by one minus cos two x. कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिंप्लीफिकेशन एंड पॉइंट वही है, एंड पॉइंट चेंज नहीं हो रहा, ठीक है, तो एंड गेम नहीं चेंज हो रहा। तो cos two x cos two x cancel हो जाएगा और one upon sine square x बचेगा। आपको पता है one upon sine square x क्या होता है? बिल्कुल सही है, कोसेक कोसिकेंट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल, और इसका इंटीग्रल का फॉर्मूला स्टैंडर्ड है, आपको याद रखना है, इसमें कुछ भी नहीं है ज्यादा, माइनस कॉट एक्स प्लस एक कांस्टेंट टर्म, ओके, क्योंकि d by d x cot cotangent x का होता है माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, तो माइनस वहां होता था तो ये माइनस फ्लिप हो गया है, ठीक है। लेट्स सॉल्व द, ये हमारा आंसर है, सॉरी ये हमारा आंसर है। Let's solve the next part of the same question. Okay, यहाँ पे देखिए two cos square x minus cos two x, again यहाँ टू कॉस स्क्वायर एक्स है, तो मैं cos टू एक्स का कौन सा फॉर्मूला यूज करूंगा जिसमें cos स्क्वायर एक्स आता हो, तभी तो कुछ कैंसिलेशन होगा। तो फिर से मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, लेट्स क्या फॉर्मूला था, that was cos two theta, या बहुत तरीका है, one plus cos two theta is two cos square theta लिख सकते हैं। तो मैं इस बार टू कॉस स्क्वायर एक्स को रिप्लेस कर देता हूं, ठीक है। तो ये रिप्लेसमेंट होगा तो क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा Integral one plus cos two x minus cos two x. बस सिंपल सा हमें रिप्लेसमेंट करने आना चाहिए कॉस स्क्वायर एक्स और डी एक्स। इससे हो जाएगा ये cos two x cos two x cancel हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। और क्या टर्म बचेगा? टर्म बचेगा one upon cos cosecant square x, जो कि होता है secant square x d x, और इसका इंटीग्रल होता है tan x, माइनस नहीं होता, याद रखिएगा, मिस मत करिएगा इसको, ठीक है। Okay, let's solve question number six now. आपको पता है इस सेम फॉर्मूला क्वेश्चन नंबर वन में था, मैं रिपीट कर रहा हूँ कई बार क्योंकि आपको याद हो जाना चाहिए लॉगरिथमिक वाला फॉर्मूला। वो क्या कहता है? वो ये कहता है कि जब भी एक सिचुएशन में ये दोनों सेम हो और यहाँ पे जो भी लिखा हो that is copied as the simplified term of this expression और term whatever. So now e और ई सेम है तो ये रूट एक्स हमारा क्या बन जाएगा, नॉर्मल सिंप्लीफाइड आंसर पे आ जाएगा। तो let us write this, so it is root x upon x dx का इंटीग्रल। अब आपको क्या करना है, रूट एक्स अपॉन एक्स को करना है। आपको पता है पावर हाफ है, ये पावर वन है। I am just writing it like this, half minus one. A to the power m upon a to the power n का फॉर्मूला होता था, याद है आपको क्या होता था, a to the power m upon a to the power n होता था a to the power m minus n. Same formula मैं यूज कर रहा हूं, पावर हाफ थी तो हाफ माइनस वन, वो जो कि होता है माइनस हाफ का integral. Again it's a very simple thing. X to the power n का इंटीग्रल आपको रटा हुआ है, that is n plus one upon n plus one plus a constant term. तो अगर हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा x to the power half upon half, और सिंप्लीफाई करेंगे तो टू ऊपर पहुंच जाएगा, हाफ होता है रूट एक्स प्लस सी, यहाँ पे भी एक प्लस सी है, plus constant term. So this becomes our answer. बहुत इजी क्वेश्चन था ये, अगर आपको पता है आप कर सकते हो, नहीं तो मुश्किल है। ओके।